लो फ्रेंड आज मैं जीरे वाली तूर की डाल बनाने जा रही हूँ बहुत सिंपल रेसिपी है लेकिन फिर भी मैं शेयर कर रही हूँ मैंने इसमें दो चमज कड़ाई में घी रखा है मैंने पहले एक देड़ वाटी जीतनी दाल तूर की दो के अच्छे से साथ सीटी तक मैंने इसे उबाली है फिर मैंने कड़ाई में दो चमज घी लिया उसे गरम होने दिया और उसमें मैं थोड़ा हींग डाल रही हूँ और आधा चम्मच जितना जीरा मैंने एक आधी मीर्ची बारीक काटी है और थोड़े से करी पत्ते लिए हैं यह मैं इसमें दाल देगे इसे थोड़ा चला लेंगे इसे थोड़ा सा फी पकने देना है जादा नहीं और हमने जो डाल ली थी वो इसमें डाल देंगे अब इसमें मैं आधी चम्मच हल्दी डाल रही है और देड़ चम्मच इतना नमक डाल रही है इसे अच्छे से चला लेंगे इसे थोड़ा अच्छे से उबल में देना है यह दाल को कोई घोटना नहीं है कुछ नहीं है या उबल के अपने आप एक समान हो जाएगी हमारे दाल में उबा ला गया है अब हम इसमें फोड़ी कोथमिर या धन्या पत्ती जो मैंने धो के बारिक काटके रखी है यह डाले में यह दाल बनने में एकदम इजी है और खाने में बहुट टेस्टी लगती है मैं सुधा कीचंचे सुधा शाब ओल रही हैं धन्यावाद